अब एक बात फिर जेल ग्राउंड से उपसायक अधीक्षक को जेल का चक्कर लगाते समय एक पैकेट मिला इसमें से दो मुबाईल फोन और पांच सिम बरामद किये गई जेल अधीकारी की शिकायत पर पुलिस ने मामला दर्द कर लिया है और साइबर सेल की मदद से जल्द ही मुबाईल और सिम कार्ड के बारे में पता लगाने की बात पुलिस की ओर से की जा रही है अमबाला सेंट्रल जेल किसी ना किसी कारण वस्य सुर्खियों में बनी रहती है पिछले कुछ महीनों में कैदियों की आत्मातिया के प्रयास के मामले सामने आ चुके हैं तो वहीं अब अमबाला जेल से मुबाईल और सिम कार्ड बरामद हुए है यह मुबाईल और सिम पैकेट ब्लॉक नमबर 6 के पास्थित एक पीपल के नीचे से बरामद हुए है यह पूरा सामान एक पैकेट में फैक करके फेक गया था इस मामले में जेल के उप सहायक अधीक शक धज्जा राम की शिकायत पर अमबाला पुलिस ने अग्यात व्यक्तियों के खिलाफ मामला दर्द कर लिया है पुलिस अधिकारी ने जानकारी देते हुए बताया कि उनके पास जेल अधिकारी की शिकायत आई है कि जेल में किसी अग्यात ने मुबाईल और सिम का पैकेट फेका है जो की बरामद किया जा चुका है इस पर कारवाही करते हुए मामला दर्द कर लिया गया है साइबर सेल की मदद से मुबाईल और सिम की जांच की जा रही है पैकेट से दो मुबाईल और पाथ सिम कार्ड बरामद हुए है अंबाला से हमारे जिला समवात दाता विकास और लियान की रिपोर्ट इस मामले में चानबीन की जारी है और आइंदा जो ब्रामद सुदा मोबाल हैं उनके बारे में साइबर से हैर्प लेगर और सचाई को सामने लागे एक्वीट को अरेस्ट के लागे सब क्या कुछ ब्रामद किया गया है दो मोबाल और पांच से अभी तक मतलब जाच जारी है और साइबर से इम्दाद से इसमें तर्टीस की जारी है जो से ताई आएगी अरोपी होंगे जेल कार अगर परशद में के अंदर ही मिले हैं हमारे फेस्बूक पेज को लाइक फॉलो और शेयर करें साथ ही यूट्यूब चैनल को लाइक करें सब्सक्राइब करें और ताजा खबरों के लिए बैल आइकॉन को दबाना न भूलें झाल हुआ आए खबरों के लिए लेगद में ताजा शेयर कि और पर शेज खबचित दो आएगी झाल है